हेलो दोस्तों, तो जो आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे G S T R one को JSON में क्रिएट किया जाता है। अगर आपके पास सेल्स के बहुत सारे बिल है और आप G S T, G S T R one file कर रहे हैं और उसमें आप एक एक करके बिल चढ़ा रहे हैं और आपके पास तकरीबन बहुत सारे हैं, आप एक साथ कैसे चढ़ा सकते हैं, तो आज मैं वही तरीका आपको बताऊंगा कि JSON में क्रिएट कैसे किया जाता है। सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको पहले डिस्प्ले में चले जाना है, फिर आपके आपको इसके बाद चले जाना है यहाँ पे स्टेशनरी रिपोर्ट पे, तो आप ओ दबाएंगे, फिर आपके पास जीएसटीआर रिपोर्ट आ जाएगा। जीएसटीआर रिपोर्ट पर आपको क्लिक करना है, एंटर करना है। उसके बाद आपको जीएसटी आर वन, जीएसटी आर वन का आपको रिकंसिलेशन करना है, तो जीएसटी आर वन आप करोगे, जीएसटी आर वन। जब जीएसटी आर वन आपके पास आ जाएगा तो आपको सबसे पहले क्या करना है, पहले आप इसे मैनेज कर लीजिए। अगर जैसे मेरे इंक्लूडिंग में कुछ रिटर्न्स रह रखे हैं, कौन-कौन से रिटर्न्स है, तो आप अपने अनुसार जो आपकी फाइलिंग है उसको फिल कर लीजिए, आपके पास हो। फिर उसके बाद जब G S T R one में ये पूरा फिल हो जाएगा, फिर आपको उसके बाद क्या करना है, एफ के साथ एफ टू दबाना है, पीरियड सेलेक्ट करना है। तो आपका एक सात दो हज़ार तेईस से आप यहाँ पे ले लीजिए, तीस सात दो हज़ार तेईस का आप ले लीजिए पीरियड। यहाँ पे पीरियड हमारा चेंज नहीं होगा क्योंकि हमारा एजुकेशनल मोड है, तो हमारा टोटल यही पीरियड दिखाई देगा क्योंकि लाइसेंसेबल नहीं है। तो यहाँ पर एक जुलाई से तीस सितंबर तक हमारा पीरियड मोड दिखाई दे रहा है। तो यहाँ तक मैं आपको बता दे रहा हूँ, बाकी आप एफ टू से जाके पीरियड चेंज कर लीजिए। आपको हर मंथ का चाहिए तो आप हर मंथ का जाके पीरियड चेंज कर सकते हैं, क्योंकि हमारा एजुकेशनल मोड है तो इस वजह से हमारा जो है पीरियड चेंज होने में बड़ा टाइम, मतलब पीरियड जल्दी नहीं चेंज होता है, कुछ कुछ वक्त पे पीरियड चेंज होता है। तो आपके यहाँ से पीरियड सेलेक्ट करना है, एफ टू से आप पीरियड सेलेक्ट कर लीजिए, एक महीने का जो भी आपका, जुलाई का, सितंबर का, अगस्त का, जिसका भी आपको पीरियड सेलेक्ट करना है। उसके बाद आप यहाँ पर क्या करना है, उसके बाद यहाँ पर आपको जो करना है, यहाँ पे आप एक्सपोर्ट पे क्लिक कीजिए। एक्सपोर्ट पे क्लिक करने के बाद फिर आपको जीएसटीआर रिटर्न में क्लिक करना है। जीएसटीआर रिटर्न इस तरीके से आपकी खुल जाएगी। अब जीएसटीआर रिटर्न जब आपकी इस तरीके से खुल जाएगी तो आपको एक्सपोर्ट करना है, तो आपका एक्सपोर्ट का ऑप्शन है, फिर आपको एक्सपोर्ट कैसे करना है, तो यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना है, क्राइटेरिया चेंज करना है एक्सपोर्ट का, कि आपका क्राइटेरिया क्या है। अदर्स पे जाके, सॉरी आपको अदर्स पे नहीं जाना, एक्सपोर्ट पे चले जाना है। एक्सपोर्ट पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपके पास दो ऑप्शन आएंगे यहाँ पे, कॉन्फ़िगरेशंस और एक्सपोर्ट। तो हम कॉन्फ़िगरेशन पे जाते हैं। कॉन्फ़िगरेशन पे जाने के बाद यहाँ पे मैंने G S N, G S one में पहले से ही क्रिएट कर रखा था, तो आप यहाँ पे जब एंटर दबाएंगे तो यहाँ पे आपके पास ना तीन सेक्शन आएंगे। आप सी एस वी में इसको कन्वर्ट करना चाहते हैं, एक्सेल में या JSON में। तो हमें JSON में क्रिएट करना है, तो JSON में जब क्रिएट करेंगे तो हम यहाँ पे एंटर दबा देंगे। उसके बाद आप इसे नो रख, रख दीजिए। फिर उसके बाद आप यहाँ से पाथ ले लीजिए, जैसे कि हमने एंटर दबाया और यहाँ से मैंने पाथ ले रखा है। आप सेलेक्ट ड्राइव में चले जाइए, मैंने यहाँ पे डेस्कटॉप पे एक मैंने फोल्डर बना रखा है मिंटू के नाम से, तो मैंने इसका मिंटू के नाम के पाथ ले लिया और यहाँ से आप कंट्रोल ए कर दीजिए। कंट्रोल ए करने के बाद यहाँ से आपको एक्सपोर्ट पे क्लिक करना है और डायरेक्टली ये जीएसटी या JSON में क्रिएट हो जाएगा और ये एक फ़ाइल बन जाएगी JSON की। जब आप जीएसटी आर वन भरेंगे तो वो फ़ाइल को आप सिलेक्ट करके आप सीधा सीधा जीएसटी आर वन में डाल सकते हैं या आप कर्सर को लेकर भी उसमें सीधा डाल सकते हैं। और तो इस तरीके से ये पूरा जो है जीएस JSON बन जाएगा और आपको वन बाय वन बाय करके बिल को आपको बार बार डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप एक साथ ही JSON करके डाल सकते हैं। और आगे वीडियो देखने के लिए thank you.